धनतेरस समृद्धि एवं स्वास्थ्य का है संगम, प्रधानमंत्री श्री मोदी। आयुर्वेद चिकित्सक पैंसठ वर्ष तक दे सकेंगे शासकीय सेवा, मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव। प्रधानमंत्री श्री मोदी ने मध्य प्रदेश के तीन मेडिकल कॉलेज एवं पाँच नर्सिंग कॉलेज का किया वर्चुअल लोकार्पण। गरीबों का जीवन बचाना हमारी पहली प्राथमिकता। इक्यासी लाख किसानों के खातों में सोलह सौ चौबीस करोड़ रुपए की राशि सिंगल क्लिक से अंतरित। औद्योगिक निवेश के लिए प्रदेश में चलाया जा रहा है अभियान, मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव। नीमच की औषधीय फसलों को जोड़ा जा रहा है पतंजलि योगपीठ से, मुख्यमंत्री। नीमच में श्री वीरेंद्र कुमार सखलेचा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय के लोकार्पण कार्यक्रम में हुए शामिल। सरदार पटेल के उदात्त और विराट व्यक्तित्व को समाज में पुनर्स्थापित कर रही है रन फॉर यूनिटी, मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव। सरदार पटेल ने रियासतों का विलय कराकर देश को वर्तमान स्वरूप प्रदान किया। प्रधानमंत्री श्री मोदी की पहल पर आरंभ रन फॉर यूनिटी देश की एकता, स्वास्थ्य और फिटनेस के संकल्प को दर्शाती है। धनतेरस सबके जीवन में खुशहाली और संपन्नता लेकर आए, मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव। मुख्यमंत्री ने सबके आरोग्य की कामना के साथ धन्वंतरि जयंती पर किया पूजन। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने सुनील और लकी प्रजापति की दुकान से खरीदे दीपक। मुख्यमंत्री का शपथ विक्रेताओं ने बाजार शुल्क से मुक्ति के लिए माना आभार। मध्य प्रदेश में बनेगा देश का दूसरा महिला उद्यमिता मंच, राज्य सांख्यिकी विभाग के अधिकारियों की हुई नीति आयोग की प्रिंसिपल इकोनॉमिक्स एडवाइजर के साथ चर्चा। भोपाल में अंतरजिला बैंड प्रतियोगिता संपन्न। प्रधानमंत्री श्री मोदी ने एम्स के नवीन भवन कौटिल्य का किया वर्चुअली लोकार्पण। सभी राजनीतिक दल कर दें बीएलए की नियुक्ति, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी श्री सिंह। इंदौर की श्रीमती सरिता रविंद्र को किराए के मकान से मिली मुक्ति। ऐसी ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए news digest metromirror.com.